अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यूपी का बेहद फेमस kadhao gosht की रेसिपी। ये गोश्त गाइस यूपी में शादियों में अक्सर बनाया जाता है और उसके टेस्ट और जायके की वजह से ये दूर दूर तक फेमस है। गाइस ये अक्सर एक बड़े से लोहे के कढ़ाव में बनाया जाता है, लेकिन हम बनाएंगे एक छोटी सी लोहे की कढ़ाई में। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप किसी भी बर्तन में बना सकती हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है एक लोहे की कढ़ाई और उसमें डालना है कम से कम चार सौ ग्राम मस्टर्ड ऑयल। इस गोश्त की खासियत है कि ये सरसों के तेल में ही बनाया जाता है। गाइस तेल की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इस गोश्त में थोड़ा ज़्यादा ही एक्स्ट्रा तेल जाता है, इसलिए मैंने चार सौ ग्राम तेल लिया। तेल को हमें अच्छे से गर्म करना है। अब मैंने लिया है यहाँ पर दो से तीन लहसुन की कलियाँ, इनको हमें अच्छे से कूट लेना है। जब लहसुन अच्छे से क्रश हो जाएगा इसको एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और साथ ही डालेंगे इसमें हम हाफ टी स्पून के बराबर सॉल्ट। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी और दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लहसुन और नमक का पानी यहाँ तैयार हो चुका है और हमने जो तेल यहाँ पर गर्म होने के लिए रखा था वो भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम इस स्टेज पर मैं बंद कर दूँगी। और फ्रेंड्स गर्मा गर्म तेल में अब हम यहाँ पर नमक और लहसुन का जो घोल हमने बना कर रखा था उसका थोड़ा थोड़ा सा पानी हम डालते जाएंगे और ऊपर से हम इस तरह से ढक्कन लगा देना है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा छींटे बाहर आते हैं। इस प्रोसेस को हमें कम से कम दो से तीन बार करना है। ऐसा करने से गाइस जो kadhao gosht का रोगन है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होता है। अब मैंने यहाँ पर लिया है तीन सौ ग्राम प्याज। प्याज को मैंने स्लाइस में काट लिया। अब आधी प्याज को हम तेल में डाल देंगे और आधी प्याज को हम आगे इस्तेमाल करेंगे। तो इस प्याज को हमें साइड में रख देना है और इस प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक तेल में फ्राई करेंगे। अब मैंने लिया है गाइस एक बाउल। बाउल में डालना है हमें एक टीस्पून हल्दी। इस गोश्त में हल्दी का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है और उसमें डाल देंगे हम बिल्कुल थोड़ा सा पानी, क्वार्टर कप के बराबर, और दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आप यहाँ पर देखिए जो हमारी प्याज है वो हाफ गोल्डन हो चुकी है, यानी कि प्याज जो है पूरी तरह से गोल्डन नहीं है, आधी पक चुकी है। तो इसी स्टेज पर हम यहाँ पर सारे खड़े गरम मसाले डाल देंगे जो कि आपको प्लेट में दिखाई दे रहे हैं। अब गरम मसालों को भी हम गाइस प्याज के साथ अच्छे से पकने देंगे और यहाँ पर हम वेट करेंगे कि हमारी प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए। और जैसे ही प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी इसी स्टेज पर हम डाल देंगे हल्दी और पानी का जो हमने घोल बना कर रखा था। देखिए फ्रेंड्स इस kadhao gosht में हल्दी का जो इस्तेमाल है वो इसी तरह से किया जाता है। और अब हम हल्दी को कम से कम दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि हल्दी का जो कच्चा पान है वो निकल जाए। जब हल्दी अच्छे से भून जाएगी तो इसी स्टेज पर हम डाल देंगे यहाँ पर mutton. मैंने यहाँ पर लिया है वन के जी mutton. अब आप जैसे ही mutton डालें तो उसमें वन टीस्पून नमक ज़रूर डाल दें। इससे क्या होता है अंदर तक नमक हमारे mutton में पहुँच जाएगा। और बस हाई फ्लेम पर बराबर चलाते हुए हम प्याज और mutton को अच्छे से पकाएंगे कम से कम दो मिनट के लिए, ताकि जो mutton का कलर है वो एकदम वाइट हो जाए।
mutton को दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पर पकाने के बाद इस स्टेज पर हम यहाँ पर ऐड करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। चार से पाँच टीस्पून भर भर के मैंने यहाँ पर डाल दिया है जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। अब mutton को हम जिंजर गार्लिक के पेस्ट के साथ अच्छे से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर भून लेंगे और पाँच मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अनियन जो कि हमने बचा के रखी थी। और इसके साथ ही हम डाल देंगे सूखे मसाले। दो चम्मच मैंने लिए यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर और चार चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है पिसा हुआ धनिया पाउडर। और लाल मिर्च जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम इस स्टेज पर आप मीडियम पर रखें क्योंकि हमने सूखे मसाले डाले, हो सकता है कि आपके मसाले जल जाएं। अब हमें डाल देना है एक ग्लास पानी और एक अच्छा सा मिक्स देंगे और मीडियम टू स्लो फ्लेम पर गोश्त को हम कवर करके पकने के लिए रख देंगे कम से कम पचपन मिनट के लिए, या जब तक कि हमारा गोश्त पचानवे परसेंट तक अच्छे से नहीं गल जाता। एक मिक्सी के जार मैंने यहाँ पर लिया है, इसमें डालना है एक टीस्पून खसखस और आठ से दस डालना है बादाम, दो डालना है हमें अखरोट की गिरी और थोड़ी सी लेना है हमें यहाँ पर खोपरा। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से पानी डालकर बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। और फ्रेंड्स इस पेस्ट को हम रख देंगे एक साइड। और mutton को पकते हुए यहाँ पर पचास से पचपन मिनट हो चुके हैं। स्लो फ्लेम पर मैंने सारा mutton बनाया है। और अगर आप जब mutton बनाएं तो थोड़ा बहुत अगर आपका mutton हार्ड रह जाए तो थोड़ा पानी डालकर आप थोड़ी देर के लिए और पका लें ताकि आपका भी mutton अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। जैसे जैसे ये kadhao gosht बनता जाएगा, इसका जो रोगन आप देख रही हैं जिसको हम तार भी बोलते हैं, वो इसका कलर थोड़ा सा चेंज होता जाएगा। और ख़ासियत यही होती है kadhao gosht की कि इसके रोगन का कलर थोड़ा सा ब्लैक होता है और बहुत टेस्टी होता है। और फ्रेंड्स इसी स्टेज पर हमें डाल देना है दही। मैंने लिया है यहाँ पर एक सौ पचास ग्राम दही। दही अगर आपका थोड़ा सा खट्टा होगा तो kadhai gosht जो हम बना रहे हैं उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त निकल के आएगा। और फ्रेंड्स दही को डालने के बाद हाई फ्लेम पर गोश्त को हमें बराबर चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। और फ्रेंड्स जितना आप अच्छे से भूनेंगे इस kadhai gosht का टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छे से निकल कर आएगा। और इसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट जो कि हमने ऑलरेडी बना कर रखा था। और फ्रेंड ड्राई फ्रूट का पेस्ट डालने के बाद कम से कम हम गोश्त को मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे आठ से दस मिनट के लिए, क्योंकि गोश्त अब बनने पर है और इसकी हमें करना है अच्छे से भुनाई। लेकिन आप वीडियो को छोड़कर मत जाइए, इसमें हम और भी ऐसी चीज़ों को ऐड करेंगे जिससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त निकल कर आएगा। तो फ्रेंड्स मीडियम या फिर स्लो फ्लेम पर आपको kadhai gosht को कम से कम आठ से दस मिनट के लिए अच्छे से भूनना है ड्राई फ्रूट का पेस्ट डालने के बाद। और उसके बाद आप देखेंगे जैसे जैसे आप भूनेंगे इसका जो टेक्सचर, इसका जो टेस्ट और इसका जो कलर है बिल्कुल कढ़ाव के गोश्त की तरह होता जाएगा।
तो गाइज़ अगर आपको kadhao gosht की ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो यहाँ पर मैंने गोश्त को काफ़ी अच्छे से भून लिया है और गोश्त में एक ज़बरदस्त दाना भी पड़ गया है। तो इसी स्टेज पर गोश्त में हम ऐड करेंगे पानी। मैंने यहाँ पर डाल दिया है एक कप के बराबर पानी। पानी तो इस गोश्त में काफ़ी कम जाता है, तो आप अपने हिसाब से पानी को कम या ज़्यादा कर सकती हैं। अब हम गाइस mutton को पकाएंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए और इसी दौरान हम ऊपर से डाल देंगे सिर्फ दो टीस्पून के बराबर खोया। खोया डालने से इस mutton का जो टेस्ट है kadhao gosht का वो बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। एक टीस्पून हम डाल देंगे घर का पिसा हुआ गरम मसाला। और फ्रेंड्स अब हमें डालना है ऊपर से थोड़े से मखाने। मखानों को मैंने देसी घी में अच्छे से फ्राई कर लिया था और मखाने डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि kadhao gosht की ये पहचान होती है। और ऊपर से हम डाल देंगे कम से कम आठ से दस छोटी इलायची का पिसा हुआ पाउडर। इससे हमारे कोरमे में आएगा बहुत अच्छा सा टेस्ट और आपको किसी भी तरह का कोई केवड़ा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर बनकर रेडी होता है यूपी का बेहद फेमस और बेहद ही टेस्टी kadhao gosht का salan. तो इस kadhao gosht को आप इंजॉय करिए मांडो के साथ या फिर बनाइए आप घर में तंदूरी रोटी, किसी के साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकती हैं, लेकिन ये यूपी में खाया जाता है नान और मांडो के साथ। तो डिलीशियस सा kadhao ka gosht बनकर यहाँ पर एकदम रेडी है। प्लीज़ अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। दूसरों के साथ भी इस रेसिपी को शेयर करें और भर भर कर लाइक दें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।